कि ये गाइस तो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि आप इस तरह का मैनुपलेशन कैसे कर सकते हो एंड अब आपको बताऊंगा कि जो आपकी ब्लैक तीम वाली में कुछ इस तरह की फोटो रेटी है तो आप इसमें में अलग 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 पकार के टोन कैसे डाल सकते हो तो वही आपको इस वीडियो में बताऊंगा तो इस वीडियो को एंड तक वाच करना तो उसके लिए करना आपको इस फोटो को बन कर लेना लाइट रूम में and then क्या करेंगे यहां से जाएंगे सलेक्टेव तूल में and सब्सक्ते पहले मैं आपको एक अमीजिक टोन तो देखी मैं कोई ब्लू अच्छा लगा कि मैं यह सलेक्टा लेखा हूं इसको कुछ इतना रखूंगा एंड यहां से कर दूंगा राइट देखिए यह टोन भी कितना बढ़िया लग रहा है हमाई फोटो में देखी बिफोर एंड आफ्टर आपको एक और अच्छा सा बढ यहां से कर दिएंगे सेशिरिशन कम इसमें डालें गया हम एक औरेंज टोन तो मैं यहां से और एंज अलैक्ट कर्ले कर लेता हूं तो देखिए मैंने औरंच क्लर सेलेक्ट कร लिया रखकरों आप कर आंपकवेर उसको थोड़ा सा कम कर दूँंगा यहां से कर दूंगा तो यहां से जाता हूं ब्लैक एन वाइट टोन में तो देखिए यह तोन भी किता बढ़िया आया इस फोटो में तो अगर आपकी भी कुछ ऐसी फोटो है तो आप अलाग अलाग तरह के टोन डालना चाहते हो तो आप इस वीडियो को देख सकते हो तो देखिए इसमें पूरा सेलेट कर लेता हूं एंड इसको कुछ इतना रखूंगा अब देखिए आपको क्या करना है इसका जो एक्सपोजर उसको कर देना है कम देखिए एक साइट से कितना बढ़िया लोका रहा है हमारी फोटो में बिल्कुल डार्क सा देखिए बिफोर इन आफ्टर कितना तोन डाल सकते हो आप इसी तरीका सेल आप जो पर पासदो आप उस तरीके का टून डालना इस मेरी सेटप को फॉलो करना आप जो प्र बढ़ रपसंट ओ आप और दल सकते हो चलिकाल पाई अगर आप यह वीडियो पसंद आई हो गर देना लाい और चैनल को करने अ शब्स् झाल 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 झाल